अक्सल देखा जाता है कि आप अपने घर से किसी अच्छे काम की जरुवात के लिए निकलते हैं और उससे पहले ही कोई न कोई रुकावट आ जाती है इन रुकावट की वज़ा से बने बनाए कामों में भी रुकावट आ जाती है अगर आप इस प्रकार की समस्याओं से चु बन सकते हैं पहला सफलता पाने के लिए घर से निकलते समय सीसे में चेहरा देखकर निकलना अच्छा माना जाता है इस उपाई को सोमार के दिन घर से जरुरी काम के लिए निकलते समय करना चाहिए दूसरा वही अगर आप मंगलवार के दिन घर से निकल रहे है तो गाय को बूर्ग खिला कर निकले तीसरा बुधवार के दिन हरे रंग का कपड़ा जेब में रख कर निकले साथ ही हरे रंग की चीजे खा कर निकले इससे भी आपको फैदा मिलेगा चौथा गुरुवार को किसी अच्छे काम के लिए घर से निकल रहे है तो ग्रसपती देव की पूजा करना चाहिए साथ ही माते पर रल्दी का तिर्थ जरूर लगाए पाँच्वार सुकरवार को किसी अच्छे काम के लिए घर से जाते समय दन की देवी मा लक्षमी का पूजन करे उन्हीं मिठाई का भोग लगाए और खुद भी खाकर निकले छट्था मिठाई के अलावा सुकरवार के दिन मात्ता लक्षमी को दही का भी भूग लगा सकते हैं साथ ही स्वैम भी दही खाकर घर से निकले इससे आपको जली फैदा मिलेगा साथवा घर से किसी भी सुप काम के लिए निकलने से पहले अगर संबो हो तो पान खाकर निकलने से फैदा होता है इससे आपकी किस्मत में जल्द ही सकरात्मक बदलावाने शुरू हो जाते हैं आटवर इसके अलावा घर से निकलते वक्त लॉंग खाकर निकलने से भी आपको फायदा मिलता है इससे भी आपको कारिय में तेजी से सफलता मिलती है नवा सब्ता में किसी भी दिन अच्छे काम के लिए जाने से पहले सूर्य देव को जल चड़ा कर निकले क्योंकि सूर्य देव की पूज़क कल्यानकारी मानी जाती है दस्वा काम में आने वाली बादाओं उसे चुटकारा पाने के लिए आप घर से निकलते समय अद्रक खाकर भी जा सकते हैं इससे भी आपको सफलता मिलती है आप लोगोड़ा पसंदे हो का दो पसंदे हो गा दो पसंदे के शार करे मत बोले गा चाल पने हो इससे प्रयके जाल मत बोले गा एक छो एक प्रहाश्य जायने परत